वित्यमंत्री निर्मला सीतारमन 5 जुलाई को मोधी सरकार के दूसरे कार्यकाल का पहला पूर्ण बजट पेश करेंगी आपको बता दे कि सरकार अब एक ही बजट पेश करती है अब अलग से रेल बजट पेश नहीं किया जाता हर वित्यवर्ष पर पेश होने वाले आम बजट किसी न किसी वज़ा से चर्चा में रहते हैं क्या आपको पता है कि देश का पहला बजट कब पेश किया गया था? नहीं, चली हम आपको बताते हैं हम इस खबर में आपको देश के पहले बजट और आजाद भारत के पहले बजट के बारे में बताएंगे भारत का पहला बजट एक अंगरेज ने पेश किया था नाम था जेम्स Wilson, 7 अपरेल 1860 को देश का पहला बजट पेश किया गया था जेम्स बिटिश वाइसराइक काउंसिल के मेंबर थे वहीं आजादी से पहले बनी भारत की अंत्रिम सरकार का बजट लियाकत अली खाने पेश किया था ये बजट 9 अक्टूबर 1946 से लेकर 14 अगस्त 1947 तक के लिये था जबकि आजाद भारत का पहला बजट ततका अलीन वित्यमंत्री आरके शर्मुखम चेटी ने 26 नवंबर 1947 में पेश किया था ये एक अंत्रिम बजट था आजाद भारत का पहला बजट वित्यवर्ष 1947-47 में पेश किया गया जो साड़े साथ महीने की अवधी के लिए था दरसल वित्यमंत्री ने सदन में कुल 6 करोड 52 लाक रुपे के घाटे का बजट पेश किया था बजट में कुल आए 172 करोड 77 लाक रुपे और कुल वए 178 करोड 77 लाक रुपे दिखाए गए थे वित्यमंत्री चेटी ने वित्यवर्ष 1948-1949 का भी बजट पेश किया ये बजट भी घाटे वाला ही था शेटी ने 26 करोड 85 लाक रुपे के घाटे का बजट पेश किया जो की पूरे वित्यवर्ष के लिए था इस बजट में कुल आए 230 करोड 52 लाक रुपे और कुल वए 257 करोड 37 लाक रुपे बताया गया